हेलो, आज हम इस वीडियो में Third Generation Computer के बारे में जानेंगे। Third generation computer. Third generation की शुरुआत 1964 में हुई थी और इसका अंत 1971 में हुआ था। तीसरी पीढ़ी आने तक computer के क्षेत्र में काफ़ी ज़्यादा विकास हो चुका था। इस पीढ़ी में computer और भी ज़्यादा एडवांस और मॉडर्न हो गए थे। Thirdgeneration में computer के अंदर ट्रांजिस्टर की जगह आईसी, जिसको बोला जाता है इंटीग्रेटेड सर्किट, का इस्तेमाल किया जाता था। आईसी एक तरह की चिप है जो कि सिलिकॉन से बनी होती है, इसलिए इसको सिलिकॉन चिप भी कहा जाता है। Thirdgeneration के computer काफ़ी ज़्यादा रिलायबल थे। Thirdgeneration के computer की काम करने की स्पीड पिछले दोनों पीढ़ियों के computer से बेहतर थी। इंटीग्रेटेड चिप, जिसको आईसी बोला जाता है, आने के कारण computer का साइज़ काफ़ी छोटा हो गया था। इसके साथ साथ मेमोरी की क्षमता भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई थी। Thirdgeneration में टाइम शेयरिंग और मल्टी प्रोग्रामिंग ऑपरेटिंग सिस्टम का उपयोग किया जाता था। Thirdgeneration में हाई लेवल लैंग्वेज जैसे कि कोबोल, पास्कल आदि का यूज़ किया जाता था। तो ये Third Generation Computer है। इसके बाद हम जानेंगे Third Generation Computer के उदाहरण। इसके उदाहरण है, पहला है आई बी एम 370, इसके बाद है पी डी पी वन वन, इसके बाद है U N I B A C one one zero eight, इसके बाद है होनीवेल 6000, इसके बाद है डी ई सी सीरीज़, इसके बाद है आई सी एल 2900। तो ये Third Generation Computer के उदाहरण है। इसके बाद यहाँ पे Thirdgeneration में जो तैयार हुआ ये इंटीग्रेटेड सर्किट ये तैयार हुआ। इसके बाद है advantages of third generation computer. पहली है Thirdgeneration के computer का आकार पिछले दोनों पीढ़ियों के computer के मुकाबले काफ़ी छोटा था। Thirdgeneration के computer काम करते समय बहुत कम बिजली खर्च करते थे। पिछले दोनों जनरेशन की तुलना में Thirdgeneration के computer काफ़ी कम गर्मी पैदा करते थे। इसमें डेटा को कैलकुलेट करने की स्पीड काफ़ी अच्छी थी। इस computer को मेंटेन करके रखना काफ़ी आसान था।
पिछले दोनों जनरेशन की तुलना में तीसरी जनरेशन के computer की स्टोरेज क्षमता काफ़ी ज़्यादा थी। तो ये Third Generation Computer के लाभ थे। इसके बाद हम जानेंगे disadvantages of third generation computer. तो पहली है, Third Generation के computer भी कम गर्मी पैदा करते थे, परंतु फिर भी इनको ठंडा करने के लिए एसी की ज़रूरत पड़ती थी। आईसी चिप को बनाने में काफ़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ता था। इसके बाद है, Third Generation के computer काफ़ी महंगे आते थे। इसके बाद है, उस ज़माने में आईसी चिप को रिपेयर करना काफ़ी मुश्किल हुआ करता था। इसके बाद अगली आनी है, आईसी चिप के साथ काम करने के लिए स्पेशलाइज्ड वर्कर की आवश्यकता पड़ती थी। तो ये Third Generation की हानियाँ थी। तो इस वीडियो में हमने Third Generation Computer के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel.